दोस्तों ये है brand new Yamaha R15M series. जी हाँ दोस्तों, ये आर वन फाइव एम सीरीज है जो कि आर वन फाइव में अभी इंडियन मार्केट में टॉप मॉडल आती है। दोस्तों इस इंटरेस्टिंग वीडियो में इस ब्यूटी के बारे में बात करने वाले हैं, क्या प्राइस आती है, क्या स्पेस, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या खास चीज़ें हैं इसमें, एलईडी इंडिकेटर है, TFT Display है, सारी चीज़ें आपको डिटेल्स में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। सो आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आर वन फाइव एम आपको एक्स रूम प्राइस आती है one lakh ninety six thousand, एक लाख छियानवे हज़ार रुपये के आसपास की जो है ये बाइक आपको एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर लूँ दोस्तों इस बाइक के On Road Price के बारे में तो आपको क्लियर कर दूँ, हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में थोड़ा सा डिफरेंस होता है क्योंकि हर एक स्टेट की आरटीओ एंड इंश्योरेंस चार्जेस में फर्क होता है। दोस्तों ये बाइक हमारे रायपुर छत्तीसगढ़ में On Road Price आ रही है लगभग two lakh thirty five thousand, दो लाख पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास की ये बाइक हमारे On Road Price देखने को मिल रही है। अब आप लोगों का सिटी एंड स्टेट में दोस्तों उसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ यार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के रिव्यू में। सबसे पहले आप देख पा रहे हैं दोस्तों ये आर वन फाइव एम का टॉप मॉडल है और आर वन फाइव एम में दोस्तों आपको पता है कि एक एलईडी इंडिकेटर तो आता ही आता है, प्लस आप देख पा रहे हैं फाइनली अब आपको बाइक में TFT Display देखने को मिलता है। TFT Display का साइज आप देख पा रहे हैं दोस्तों काफ़ी बड़ी जो साइज है कंपनी ने यहाँ पे यूज़ की है, जिसमें आपको बहुत ही सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं। अल्टीमेटली लगती है बाइक, प्लस फीचर भी आपको बहुत अच्छे मिलेंगे, ठीक है। जिसमें आपको स्पीडोमीटर है, टेकोमीटर है, ट्रिप मीटर है, ओडोमीटर है, क्लॉक है, एबीएस लाइट है, फ्यूल गेज है, गियर इंडिकेटर है, लो ऑयल इंडिकेटर है, लो बैटरी इंडिकेटर है, रेव लिमिटर इंडिकेटर है। प्लस बाइक में आपको बीती यानी कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है, वीवीए की टेक्नोलॉजी मिलती है, एवरेज फ्यूल इकोनॉमिक इंडिकेटर मिलता है, ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम मिलता है, डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर मिलता है। प्लस आपको बाइक में दोस्तों नंबर ऑफ दो मोड्स भी मिलेंगे जिसे हम ट्रैक एंड स्पोर्ट्स मोड कहते हैं। तो भैया यहाँ पे देखा जाए तो स्पीडोमीटर बहुत खास है इस बाइक का और फीचर वाइज अगर आप देखें तो बहुत ही प्रीमियम आपको ये बाइक देखने को मिल रही है। पर्सनली दोस्तों ये चीज़ मुझे इस बाइक की बहुत ही अच्छी लगी है। स्विचेस में दोस्तों आपको नए स्विचेस मिले हैं, देख पा रहे हैं स्पीडोमीटर कंट्रोल करने के लिए कंपनी ने यहाँ पे नए स्विचेस दिए जो कि आर वन फाइव एम में बस आएंगे, वी, वी फोर में नॉर्मल वाली मॉडल में नहीं आते हैं। जिसमें fast switch, low beam, high beam, turn signal है, फोन मिलेगा। उसके बाद आप देख पा रहे हैं इसमें जो आपको इंडिकेटर मिलेंगे दोस्तों आपको एलईडी मिलते हैं। ध्यान रखिए आर वन फाइव एम में सिर्फ एलईडी मिलेंगे, बाकी जितनी भी आर वन फाइव आती है वी फोर मॉडल में किसी में भी एलईडी इंडिकेटर नहीं आती सिवाय इस बाइक के, तो इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर भी मिलता है। अब आते हैं फ्रंट में। फ्रंट में दोस्तों इस बाइक में आपको मेन लाइट में सबसे पहले एलईडी डुअल डीआरएल लाइट देखने को मिलती है, which is very premium. Main light में बाइक में आपको सिंगल एलईडी प्रोजेक्टर लाइट आपको इस बाइक में देखने को मिलेगी। फ्रंट में इस बाइक में आपको के वाई बी के thirty seven M M U S D यानी कि अपसाइड डाउन फॉक्स मिलते हैं, बहुत अच्छे सस्पेंशन है। फ्रंट में आपको बाइक में हंड्रेड एटी के टायर साइज मिलेंगे। ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में बाइक में आपको dual channel antilock braking system देखने को मिलता है। साथ में जो प्लेट साइज है आपको टू एटी टू, दो सौ बयासी एम एम की प्लेट साइज आपको इस बाइक में फ्रंट में देखने को मिलती है। बाइब्री की braking play, braking, braking, caliper company use की है।
इंजन में इस बाइक में वन डबल फाइव सीसी का liquid cool four stroke S O C four valve V technology के साथ में इंजन आता है। मैक्सिमम पावर में 18.4 का पीएस पावर जनरेट करती है, मैक्सिमम टॉर्क में 14.2 का न्यूटन मीटर टॉर्क आपको मिलेगा। R N five V four R N five M engine में कोई फर्क नहीं, इंजन बिल्कुल सेम है। कूलिंग सिस्टम में लिक्विड कूल इंजन आता है, फ्यूल सिस्टम में एफ आई आता है। इसमें आपको छह गियर मिलेंगे, इसमें आपको स्लीपर क्लच भी मिलता है, इसमें आपको किक शिफ्टर भी मिलता है। वीवी टेक्नोलॉजी होने की वजह से दोस्तों इसकी जो टॉप एंड परफॉर्मेंस है वो बहुत ही अच्छी निकल कर आती है। तो वीवी टेक्नोलॉजी इस बाइक के लिए एक वरदान आप कह सकते हैं आर एन फाइव के लिए, जिस वजह से इसकी जो परफॉर्मेंस है उसमें चार चांद लग जाते हैं और ये चीज़ मुझे भी इस बाइक की बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो ये तो दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। चलिए अब चलते हैं दोस्तों इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस की तरफ। आपको बता दूं आर एन फाइव जो एम है दोस्तों ये आपको मिनिमम माइलेज निकाल कर देती है फोर्टी, चालीस के आसपास का माइलेज निकाल कर देगी। परफॉर्मेंस भी अच्छा है और माइलेज भी अच्छा है। कारण यही है वी वी टेक्नोलॉजी जिसे कहते हैं variable valve actuation, R N five यानी कि यामाहा की special technology. Zero to hundred में इस बाइक को लगभग टेन सेकंड के आसपास के लगेंगे। टॉप स्पीड आपको इसकी लगभग वन फिफ्टी, एक सौ पचास किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप स्पीड आपको इस बाइक की मिल जाती है। रियर प्रोफाइल में सस्पेंशन आपको मोनोसॉक मिलेंगे। रियर में बाइक में वन फोर्टी सेवेंटी के टायर से जाते हैं। रियर में दो सौ बीस एम एम की डिस्क प्लेट आती है। रियर में आप बाइक का एग्जॉस्ट देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा एग्जॉस्ट है जिसका साउंड भी काफ़ी बेसी निकल कर आता है। Rear and front footage quality भी बहुत सुपर है। सीट में आपको बाइक में स्प्लिट सीट मिलेगी। रियर में आपको टेल लाइट बाइक में आपको एलईडी देखने को मिल जाता है। ठीक, बात करें डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में, बाइक की ओवरऑल लेंथ है one triple one double nine zero M M की, ओवरऑल विड्थ है seven twenty five M M की, ओवरऑल हाइट है double one three five M M की, ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ सत्तर एम एम का, सीट हाइट है आठ सौ पंद्रह एम एम का, व्हील बेस है तेरह सौ पच्चीस एम एम का, कर्व वेट है वन फोर्टी वन के जी का, फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको ग्यारह लीटर के आसपास की देखने को मिल जाती है। सो ये तो दोस्तों brand new Yamaha R N five M का नया TFT Display वाला मॉडल का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू। अब दोस्तों आपको ये बाइक कैसी लगती है आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना, मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, I hope आपको भी अच्छी लगती होगी। चलिए मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।